नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। बिहार में राजनेता chirag paswan को लेकर लगातार सियासत तेज होती हुई नजर आ रही है। दावे किए जा रहे हैं कि chirag paswan अब पाला बदल सकते हैं। एनडीए का साथ छोड़कर वह इंडिया गठबंधन के साथ आ सकते हैं और ऐसे में राजद की तरफ से प्रस्ताव पर प्रस्ताव उन्हें दिए जा रहे हैं। साफ तौर पर कहा गया है पूर्व डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव की तरफ से कि अगर chirag paswan उनके साथ आना चाहते हैं तो वह आ सकते हैं, उन्हें कोई भी आपत्ति नहीं है। 2025 में विधानसभा चुनाव होंगे बिहार में और 25 में देखा जाए तो chirag paswan का साथ कहीं ना कहीं राजद चाहती है। अब देखते हैं कि chirag paswan का फैसला क्या कुछ हो सकता है। बड़ी वजह यहां पर अब सीट शेयरिंग भी बताई जा रही है क्योंकि, अ, सीएम नीतीश कुमार के साथ उनकी तलखी देखने को मिली है और नीतीश कुमार के इस गठबंधन में आ जाने के बाद से chirag paswan की नाराजगी कई हद तक बढ़ती हुई नजर आ रही है। अब देखा जाए chirag paswan को लेकर यहां पर केंद्रीय नेतृत्व लगातार ये फैसले लेता हुआ नजर आ रहा है कि आखिरकार जो सीट वह मांग रहे हैं वो सीट उन्हें मिलेगी या फिर नहीं। जमुई सीट पर वह कब्जा तो चाहते ही हैं, लेकिन अब यहां पर हाजीपुर सीट को लेकर भी सियासत तेज हो चुकी है क्योंकि अब यहां पर chirag paswan के जो चाचा हैं pashupati paras, उनको लेकर कहा जा रहा है कि pashupati paras को ये सीट मिलेगी, इस सीट से वह चुनाव लड़ते हुए देखे जा सकते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं यहां पर बीजेपी आलाकमान ये फैसला ले सकता है कि chirag paswan को हाजीपुर सीट ही दी जा सके। 9 मार्च को गृह मंत्री अमित शाह का दौरा है बिहार में और ऐसे में अमित शाह यहां पर अंतिम फैसला सुना सकते हैं। सवाल यहां पर रहेगा हाजीपुर सीट को लेकर कि आखिरकार हाजीपुर सीट यहां पर चाचा pashupati paras को मिलेगी या फिर chirag paswan को, और अगर यहां पर chirag paswan के पास ये सीट चली जाती है तो आखिरकार यहां पर pashupati paras क्या करेंगे। सवाल यहां पर लेना चाहेंगे हमारे सहयोगी अक्षय से कि आखिरकार वह बिहार की सियासत पर क्या कुछ कहना चाहेंगे, कैसे देख रहे हैं चाचा और भतीजे के बीच की जंग, और इस जंग के बीच यहां पर जो उनके देखा जाए तो प्रिंस राज पासवान भी हैं कि आखिरकार यहां पर प्रिंस राज पासवान का क्या कुछ हो सकता है। फिर
अ, देखिए प्रियांशी, अ, मुझे लगता है कि जो मुख्य जंग है इस समय वो दो चीज़ों पर, अ, दो या कहें कि दो चीज़ों की है इस समय बिहार में। अगर chirag paswan का जिक्र किया जाए, सबसे पहले तो chirag paswan के सामने चुनौती ये है कि बीजेपी से एनडीए गठबंधन के तहत दो सीटें लेना। सबसे पहले यहाँ पर जमुई लोकसभा सीट आती है जहां से वे खुद वर्तमान में सांसद है। उसके अलावा आती है यहाँ पर हाजीपुर सीट जहां से उनके चाचा और राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष, अ, पशुपतिनाथ पारस सांसद है। पहली ये चुनौती है। और दूसरी अब चुनौती ये है कि दो सीटें जो मिले उसमें दूसरी सीट में हाजीपुर जरूर वे लेना चाहेंगे, लेकिन जिस तरीके से chirag paswan प्रबल दावेदारी हर प्रकार से ठोकते नजर आ रही हैं, यहाँ हाजीपुर सीट पर आपने भी इस बात का जिक्र किया तमाम दर्शकों के सामने की संभावनाएं हैं कि चिराग को हाजीपुर सीट दी जा सकती है, लेकिन यहाँ पर उतने ही दा-, दावेदारी उनसे ज्यादा भी कह सकते हैं, उनसे कहें कुछ हद तक ज्यादा प्रबल दावेदारी उनके चाचा पशुपतिनाथ पारस की। इसका कारण है 2019 का चुनाव। अगर 2014 देखेंगे तो chirag paswan के पिता पूर्व केंद्रीय मंत्री स्वर्गीय च-, च-, रामविलास पासवान ने इसी ही सीट से जीत दर्ज की थी, लेकिन 2019 में उनके चाचा पशुपतिनाथ पारस ने हाजीपुर सीट से चुनाव लड़ा, जीता और 2 लाख वोटों का अंतर रहा था। तो जो उनके जो निकटतम प्रतिद्वंदी थे उनकी जो, उन्हें जो वोट यहाँ पर प्राप्त हुए थे और जो यहाँ पर पशुपति को वोट प्राप्त हुए, 2 लाख का अंतर रहा और बड़े अंतर से जीत दर्ज की। इसके बाद ये देखिए कि लोजपा 2019 में एक पार्टी थी जहां पर आ, रामविलास पासवान उस वक्त नेतृत्व कर रहे थे, लेकिन रामविलास पासवान के निधन के बाद जब पार्टी में यहाँ पर दरार पड़ी, दो टुकड़े पार्टी के हो गए, तो chirag paswan के पास जो फिलहाल पार्टी का हिस्सा है उसके पास केवल एक सांसद है जो वे इकलौते हैं। लेकिन वर्तमान में भी अगर आप देखेंगे कहीं ना कहीं तो पशुपतिनाथ पारस के पास 5 सांसद है, साथ ही उनके पास एक आधार 2 लाख वोट भी है। वो 2 लाख वोट जो अंतर रहा था, ये आधार बन सकता है pashupati paras को बीजेपी आलाकमान से हाजीपुर सीट मिलने का। ऐसे में संभावनाएं चिराग की बेहद कम नजर आ रही है कि उन्हें यहां पर या उन्हें गठबंधन के तहत ये सीट दी जाए।
लेकिन यहाँ पर जिस तरह से पासवान को लेकर कहा जा रहा है कि कहीं ना कहीं ज्यादा से ज्यादा उम्मीद है chirag paswan को लेकर ही, बीजेपी आलाकमान पासवान को ही यहाँ पर अब देखा जाए ये सीट सौंप सकता है। तो आखिरी छोटा सा सवाल अक्षय यही रहेगा, chirag paswan को लेकर यही कहा जा रहा है कि ये सीट उन्हें मिलेगी, लेकिन आप कह रहे हैं कि चांसेस कम है, और अगर यहाँ पर ये सीट उन्हें नहीं मिलती है तो क्या बगावती सुर उन वह अपनाते हुए देखे जा सकते हैं सीट शेयरिंग को लेकर?
देखिए, मुझे नहीं लगता इस बात में कोई दो राय होनी चाहिए, क्योंकि आप देखिए तेजस्वी यादव ने जिस तरीके से 20 फरवरी को बिहार में अपनी 10 दिनों की जनविश्वास यात्रा का आरंभ किया था, उसके बाद मीडिया कर्मियों ने जब chirag paswan से तेजस्वी की इस यात्रा को लेकर सवाल किया तो तेजस्वी खुले तौर पर तेजस्वी चिराग खुले तौर पर तेजस्वी की यात्रा का समर्थन करते नजर आए थे। साफ तौर पर कहते नजर आए थे कि हर नेता को इस प्रकार की यात्रा, इस प्रकार के आयोजन करने चाहिए और हर प्रकार से जनता से जुड़ना चाहिए। यानी कि chirag paswan ने जो वो बयान दिया था, अब वो तेजस्वी की यात्रा का तो समर्थन कर रहे थे, अब यहाँ पर यह भी चीज है कि क्या वो तेजस्वी का समर्थन करेंगे? देखिए निश्चित तौर पर समर्थन करेंगे। राजद के पास भी बिहार में कुछ बड़ा आधार नहीं है लोकसभा के दृष्टिकोण से देखा जाए। उनतालीस सीट एनडीए गठबंधन ने 2019 में जीती थी, महागठबंधन महज एक सीट जीत पाया था, उस पर भी कांग्रेस के सांसद है। इसीलिए राजद के सामने भी लोकसभा में अपना वर्चस्व बचाने की चुनौती इस बार है, क्योंकि वर्चस्व पूरी तरह से एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि 2019 में खत्म हो गया था। अब ऐसे में वो पूरी तरीके से हाथ पैर मारेगी। एनडीए का जो भी नेता, जो भी दल यहाँ उसके साथ आ जाए, आने को तैयार बैठा, वो उसे कतई नहीं छोड़ेगा। ऐसे में chirag paswan जो इस तरीके से बीजेपी आलाकमान से 2 सीटों की मांग रख रहे हैं एनडीए गठबंधन के तहत बिहार में जमुई और हाजीपुर, ऐसे में संभावना है कि तेजस्वी यादव और आरजेडी महागठबंधन के तहत चिराग को वे 2 सीटें दे सकता है और फिर वे निश्चित तौर पर महागठबंधन में आ सकते हैं, एनडीए से बगावत करते हैं।
वाकई में अब देखा जाए तो यहाँ पर chirag paswan कहीं ना कहीं बाजी पलटते हुए नजर आ सकते हैं। अब आने वाले समय में यही देखना होगा कि chirag paswan क्या वाकई में यहाँ पर बगावत करते हुए नजर आ सकते हैं। आखिरकार चाचा pashupati paras को वो ये सीट देने देंगे या फिर नहीं? क्या वाकई में ये बड़ी कुर्बानी वह दे देंगे? अगर एनडीए में वह रहना चाहते हैं तो क्या pashupati paras को हाजीपुर सीट वह देने देंगे जहां से वह इस समय सांसद है? अब देखना यही होगा कि आखिरकार चाचा और भतीजे की ये जंग थम जाती है? क्या वाकई में आलाकमान इस जंग को थामते हुए नजर आते हैं? क्योंकि यही कहा जा रहा है कि दोनों नेता हामी भरते हुए नजर आ सकते हैं और यहाँ पर आलाकमान की तरफ से उन्हें मनाए जाने की कोशिशें अब भी जारी हैं। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए NEXT9NEWS.